सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रोहतास निमी है और आप सभी का स्वागत हमारे यूटूब चैनल निमीजी नेट पर दोस्तो आज हम हाईयर एज्यूकेशन के अंदर यूजी सी यानि की विश्व विद्याले अनुदान आयोग के बारे में बात करने वाले हैं दोस्तो यूजी सी से हर बार कोशन आने की संभावना रहती है और अभी तक इसमें से बहुत से कोशन आए है और दिसम्बर 2018 और जून 2019 में भी इसमें से कोशन आये है इस वीडियो में हम यूजी जी के बारे में पूरे अच्छे तरीके से जानेंगे और इस वीडियो में ये भी देखेंगे दोस्तो कि आज तक यूजी से से रिलेटिड कितने कोशन आये और किस तरह से एक्जामिनर कोशन पूचता है तो दोस्तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तो हमने NDA UGC NET दिसम्बर 2019 एक्जाम के लिए एक पेड वर्टसप ग्रूप बनाया है इस ग्रूप में हम आपको दोस्तो systematic ढंग से study करवाएंगे इस ग्रूप में आपको हर रोज दो वीडियो मिलेगी सुभह की जो वीडियो होगी वो theoretical होगी और स्याम की जो वीडियो होगी उसमें हम आपको most important question के बारे में बताएंगे और उनका mock test भी लेंगे इस ग्रूप में आपको दोस्तों 10 unit के PDF study notes दिये जाएंगे इसके अलावा आपको 2012 से लेकर 2019 तक topic wise old paper PDF दी जाएगी और इसके साथ साथ आपको हर unit में most important repeated question की PDF दी जाएगी तो दोस्तों जल्दी से जल्दी हमारे इस ग्रूप को join कीजिए और अपनी study अच्छे से कीजिए लिंक वीडियो description box में दिया हुआ है तो चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं UGC के बारे में इसको देखे हिंदी में कहते हैं विस्व विधाले अनुदान आयोग कहते हैं और इंग्लिस में इसको university grant commission कहा जाता है इसके वर्तमान में अध्यक्स कौन है प्रोफेसर धिरिंदर पाल सिंग है जो 2017 में नियुक्त हुए थे अब देखे इसकेंदर जो हमें ध्यान देने वाली बाते हैं वो क्या क्या है यह केंदरिय सरकार का एक आयोग है जो विस्व विधाले को मननेता देता है अब देखे यहाँ पे आप अभी से नोट करना सुरू कर दीजिए UGC के बारे में कि यह क्या क्या काम करता है इसकी क्या खासियत है सबसे पहली खासियत यह है कि विस्व विधाले को मननेता देता है यह उसके बाद में यही आयोग सरकार दवारा मननेता प्राप विस्व विधाले और महा विधाले को अनुदान भी देता है यानि कि उनको ग्रांट देता है कि कि किस कोलेज के अंदर कितना ग्रांट लगना चाहिए वो सभी UGC से निर्धारित होता है यह कोशन आ चुके दोस्तो पहले इसका मुख्याले नई दिली में है और इसके चे चेतरिय कारेलेवी है एक पूने में एक भौपाल में कोलकता हैदराबाद गुहाटी और बैंगलूर के अंदर है दोस्तों इसमें से भी question आया है एक वार की इसके कारियला के वारे में question आया था और इतने जो ये नोर्स है दोस्तों इसमें से अभी तब करेब 3-4 वार question आ चुके हैं आगे की वीडियो में मैं आपको दिखाऊँगा कि किस तरह से question आये हैं और उसके बाद जैसे कि आप सभी को पता है कि हमारा जो यूजीसी नेट है जैसे नाम से ही हम कहते ही यूजीसी नेट कहते है तो इसका मतलब कि ये जो national eligibility test है ये इसी से संबंधित है UGC से संबंधित है और यही क्या करता है दोस्तों विशोविधालियों महाविधालियों में अध्यापक को की नियुकती होती है इसी के दवारा होती है और इसके अंदर देखे और क्या चीज़ है वो हम देखते हैं सन 1952 में सरकार ने निर्णे लिया कि केंद्रिये और अन्य उच्छ सिक्षन संस्थाओं को दी जाने वाली वित्य साहिता के मामले में उन्वर्ष्टी ग्रांट कमीशन के अधिन लाया जाएगा ठीक है यानि कि उनको जो जो सुविधाई दी जाती थी फाइनिसली वो उन्व 52 के अंदर तै किया गया था इस तरह 28 दिसंबर 1953 को ततकालेन शिक्षा मंतरी मौलाना अब्दुलकलाम अजाद ने उपचारिक तोर पर इन्वर्ष्टी ग्रांट कमीशन की नियू रखी थी इसके बाद सन 1956 में जाकर ही UGC को संसद में पारित कर एक विशेश विधेक के ब सिक्षा मंतरी मौलाना अब्दुलकलाम अजाद ने इनको स्थापित किया था और कब किया था 1956 के अंदर किया था और एक चीज और इसे किस तरह से स्थापित किया था संसद में पारिक के एक विशेश विधेक के दवारा इसको पारित किया गया था यहां से हमारे तीन कोश अभी तक आ चुके हैं तो इन चीजों को आप ध्यान से पढ़ना दोस्तों एक एक चीज़ को आप नोट करते चलना और आगेम आपको दिखाऊंगा भी और उसके बाद दोस्तों अभी क्या हुआ इसके अंदर रिसेंटली देश के सिक्षा चेतर में बड़े सुधार के उद कर रही है वो है दोस्तों एक उच्च सिक्षा नियामक बनाने जा रही है जिसको हम क्या कहते हैं हाईयर एजुकेशन एमपावर्मेंट रेगुलेशन एजनसी यानि की उसे हीरा नाम देने की सोच रहे हैं तो ए ए आई सी टी और यूजीशी को खतम करके हीरा को लाने की अ गठन किया जाएगा ये चीज हमारे लिए यहां पर इंपोर्टेंट है इसमें से कॉस्चन आ सकता है दोस्तों और देखते हैं दोस्तों यूजीशी के अब बात आते हैं कि यूजीशी के मुख्य कारिय क्या है इसके उदेश से क्या है वो हमें पता होना चाहिए क्योंकि इसमें से काफी बार कॉस्चन आये हैं देखिए विश्व विधाले शिक्षा का सम म्नम्वय और उसको बढ़हवा देना विश्व विधाल्यों में शिक्षण प्रिक्षण और अनु संधान के मानकों का निर्धारन और अनुरिक्षण अब देखिए यहां पे ध्यान ये सभी चीजे UGC निर्धारित करता है उसके बाद में शिक्षा के नियमों के नियुन्तम स्तरका निर्धारन यानि कि शिक्षा को जो सतर है हमारा वो नियुन्तम यानि कि मिनिमम क्या होना चाहिए इसके बारे में ये सोचता है और उसके बाद में विशव विद्याल और कॉलेजों को अनुदान वित्रण यानिकि ये उनको कमीशन देता है कमीशन का मतलब ये है कि उनको धनरासी देता है अपनी संस्था अच्छे से चलाने के लिए उच्छ सिक्षण संस्थानों संग सरकार और राज्य सरकार के बीच में एक कड़ी का कार्य करता है यानि कि यह क्या करता है जो हमारी Central Government है और राज्य सरकार उन दोनों के बीच में एक कड़ी का कार्य करता है केंदर और राज्य सरकार दोनों को ये प्रामर्स देता है इसमें से भी दोस्तों करीब 3-4 वार आज तक कुर्शन आज चुके है और और हम देखते दोस्तों और इसके अंदर क्या चीज़े है उच सिक्षा है तो सिक्षा परतयानन काढ़ है विश विधाले अनुदान लिवाट नायोग के निमन 15 स्थानों दवारा की आजाता है यानि की देखिए UGC के दवारा किन किन को कंट्रोल किया जाता है वो यहाँ पे लिष्ट दी हुई है यहाँ पे आप यह सारी की सारी देख सकते हैं और अब बात आती है दोस्तों कोशन की बात आती है कि इसमें से किस तरह के कोशन आये हैं यह देखे दोस्तों यह जोन 2013 के अंदर कोशन आया था विसेवी धाले अनुदान आयोक के संबन्द में निमल लिखेत में से कौन सा एक कथन सत्य नहीं है वो हमें बताना है अब देखे इन च्यारों के उपर हम बात करते हैं सबसे पहला है 1956 में संसद के एक अधिनियम के दवारा स्थापित किया गया था यह बात हमने दोस्तों अभी पढ़ी थी 1956 में और संसद दवारा इसे स्थापित किया गया था तो यह बात बिल्कुल चाहिए है उसके बाद में इसे उच्च सिक्षा की उन्नती और समनवे का कार्य सोपा गया यह बात भी बिल्कुल चाहिए है इसे केंदर सरकार के योजनागत और गैर योजनागत नीधिया प्राप्त होती है यह बात भी सही है दोस्तों उसके बाद में राज्य विसवी धहलों के लिए इसे राज्य सरकारों से नीधिया प्राप्त होती है यह बात इसकी सही है दोस्तों यह कहरा कि स्टेट की जो सरकार होती है उससे इनको फंड मिलता है यूजी सी को फंड मिलता है नहीं ऐसा कुछ नहीं है दोस्तो इसको कहां से मिलता है इसको सेंटर गवर्णमेंट से ही फंड सारा का सारा मिलता है ये बात इसकी यहां पे गलत है और आगे हम देखते हैं दोस्तो ये हमारा दिसंबर 2014 के अंदर कॉशन आया था अब ये देखे विसेवी धाले अंदान आय ज़्यादा संख्या थी ये चलो ये 2014 की थी तो ये अब की बार कॉशन नहीं आएगा हां इस तरीके से आ सकता कि 2019 के अंदर कौन सी फेक युनिवर्ष्टी थी और किस राज्य में सबसे ज्यादा संख्या थी इस तरह से आ सकता है तो फेक युनिवर्ष्टी की जो पूचे जाते हैं यहाँ पर हमें पता चल गया कि फेक युनिवर्ष्टी से भी कॉशन पूच सकते हैं तो यह हमें बात ध्याद में रखनी है अब 2018 में या 2019 में जो फेक युनिवर्ष्टी रिलीज होई है वो हमें ध्यान में रखना जरूरी है ये हमारा मोटिव है दिख 956 के अधिन डिग्री देने या प्रदान करने के लिए शक्षम है वो हमें बताना कि एसे कौन शी यूनिवेसिटी है जो डिग्री देने के की लाईख है वो हमें देखना है तो यहां पे आप आणसर देख सकते है है एक दो ओर चार हम देख लेते हैं हको कौन कौन शे है एक दो च्यार संसद के अधिनियम दवारा स्थापित विशो विध्याले ठीक है विधान मंडल के अधिनियम दवारा स्थापित विशो विध्याले ये बात भी ठीक है विशो विध्याले समझे जाने वाले संसथा ये बात भी ठीक है लेकिन अब ऑप्शन न 15 के इंदर कोशन आया था इसके अंधर इन्हों ने क्या कहा है कि वी सभी धाले अंदान आयो को निमल लिखित में जित की ओंधित्र किया गया इसके उद्धित्त से पूछलेये हुद हैं यहां पे इसके उद्धित्र से पूछ लेकिनगर इसके हम चान एवम उन्हें उसी रूप में बनाए रखने के लिए चलिए इस पे हम एक बार ये कर देते हैं हम डाउट पे रख लेते इसको आगे देखते हैं शिक्सको का समता निर्मान ये बात भी हम डाउट में रख लेते हैं उसके बाद में भारत की उच्छ शिक्साच छेतर की परतेक संस्था को सवायता परदान करने के लिए ये बात इसकी गलत है दोस्तों अब देखिए ये कह रहा है कि भारत में जितने वी इंस्टिटूट है कोलेज है उन सभी को सवायता देना यानि कि अपने हिसाब से चलने के लिए अनुमती देना तो ये बात इसकी बिल्कुल गलत है दोस्तों UGC ऐसा कभी नहीं करता संकी सभी कोलेज अपने हिसाब से इंस्टिटूट है अपने हिसाब से वो रूल रेगुलेशन बनाए और तो ये बात इसकी गलत है तो इसमें जो हमारा answer होगा वो होगा दोस्तों A, B, C यहाँ पर हम कह सकते कि यह तीनों की तीनों चीज़े इसकी सही होगी तो इस तरीके से भी दोस्तों आप eliminate कर सकते हैं option को कि कौन सा option गलत है और कौन से सही है तो चलिए दोस्तों अब हम आगे देखते हैं आगे हमारा question है निमल लिकेत में से dimmed viso विधाले के विशे में कौन सा कथन सही है दोस्तों ये जो dimmed viso विधाले इसके बारे में हम करेंगे कल की जो वीडियो होगी उसमें हम आपको बताएंगे कि भारत के अंदर कितनी तरह की university है और जो dimmed university है उसके क्या-क्या अधिकार है वो सभी आपको कल की वीडियो में बताएंगे ये पता नहीं कैसे आगया बीच में question और आगे देखतें दोस्तों ये देखें ये दिसंबर 2018 में question आया था इसके अंदर इन्होंने क्या कहा है भारत में उच्छ शिक्षा के समनम्वे और गुणवता के लिए निमन लिखित में से किसे जिम्मेवारी शोपी गई है अब ये देखें दोस्तों ये चीज हमने करी कितने असान question कितने असान question आ रहे हैं बस हमें थोड़ा सा ध्यान देने की आव सकता है थोड़ा सा अगर अप ध्यान से पढ़ लोगे ना दोस्तों तो net और जियारफ दोनों clear हो सकते हैं आपके अब देखिए आगे हम देखते हैं ये हमारा दिसंबर 2012 ये हमारा दिसंबर 2018 2018 में question आया था इसके अंदर इन्होंने कहा है विसो विद्याले अनुदान आयों के पास मानव अधिकार और सिक्षा में मुल्य के लिए का योजना है ये कोई scheme है UGC के पास है इस योजना के तहत मानवा धिकार और करतव्य सिक्षा घटक के लिए निमलिकित में से कौन सा क अथन गलत है वो हमें बताना है दोस्तों चलिए इसका हम डायरेक्ट आंसर देख लेते हैं इसका अंसर है उप्सन नमबर थरी स्कूलों में मुल्य और कल्यान के अंदर स्थापित करना तो ये बात इसकी गलत है दोस्तों ये अब इसके बारे में हमें हमें पूरा पढ़न इसके बाद में दोस्तों ये कोस्टन देखे कितना जबरदस्त बढ़िया वाला कोस्टन है मैं पहले ये दिखा देता हूँ ये हमारा 22 दिसंबर 2018 में आया है कोस्टन देखे कितना मज़ेदार कोस्टन है विसे विधाले अनुदान आयोग यूजी शी का ओपचारिक हित्मे से किस के द्वरा किया गए था आप बताईए दोस्तों किस में किया गया था यहाँपे मैंने अंसर वी दिया मुलाना अब्दुलकलाम अजाद में किया था तो दोस्तों आप देख सकते की कितने असान कोस्टन आ रहे हैं और ये दिखें किए ये हमारा 29 tikन அ अनुष को कोशन पेपर था उसमें ये कोशन था दोस्तों विश्व विधाले अंदान आयोग की स्थापना किस अधिनियम के तहत हुई थी ये हमें बताना है ये देखे दोस्तों इसमें सीधा चा बात है 1956 में हुई थी हमारी विश्व विधाले अंदान आयोग 1956 अधिनियम के तहत इ 19 का question paper है इसमें देखते हैं UGC की faculty recharge scheme का मुख्य उदेश से निमन लिखित था क्या था उसका उदेश से उसका उदेश से था दोस्तों college और विश्व विधालियों में संकाय के लिए अनुसंधान अनुसंधान वुनियादी धाचे का union यानि कि जो हमारी research अगरा है उसको किस तरीखे से होनी चाहिए उसका पूरा framework त्यार करने के लिए ये faculty recharge scheme चलाए गई थी इसका में उदेश से ये था तो दोस्तों यहां से आप देख सकते कि कितने असान-असान question आते हैं बस थोड़ा सहा में ध्यान देने की आवसकता होती है दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो शी वीडियो को लाइक किजिए share किजिए कमेंट किजिए और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और घंटे का बटन जरूर दबाईए ताके आप हमारी आने वाली वीडियो को सानी से देख सके थैंक्यू दोस्तों